ज्योतिष शास्त्र में गुरु व शुक्र ग्रह को परम सात्विक, परम शुभ फल देने वाला ग्रह बताया गया है। सात्विक अर्थात ऐसे ग्रह जिनके कष्ट फल नहीं होते हैं, जो कि जिस भी भाव, जिस भी राशि में बैठते हैं, उस भाव, उस राशि के शुभ फलों में वृद्धि कर देते हैं। जिस भी ग्रह पर दृष्टि डालते हैं, जिस भी ग्रह के साथ युति करते हैं, उस ग्रह के बल में वृद्धि कर देते हैं। गुरु और शुक्र के बाद ज्योतिष शास्त्र में केतु को भी सात्विक ग्रह माना गया है, किंतु केतु सात्विक ग्रह होते हुए भी गुरु और शुक्र के समान हमेशा शुभ फल प्रदान नहीं करते। केतु जब भी किसी ग्रह के साथ युति करते हैं, किसी भाव में बैठते हैं, किसी राशि में बैठते हैं, उस राशि, उस भाव और उस ग्रह के कारक से संबंधित कुछ ना कुछ जीवन में कष्ट प्रदान करने की कोशिश करते हैं। ऐसे में यहाँ पर एक प्रश्न होता है कि जब केतु कष्ट प्रदान करते हैं, अड़चन प्रदान करते हैं, बाधा प्रदान करते हैं, तो ऐसे में किस प्रकार से केतु को सात्विक ग्रह माना गया है? देखिएगा, केतु सात्विक फल अवश्य प्रदान करता है, किंतु बाधा के बाद, अड़चन के बाद प्रदान करता है। केतु स्वरभानु राक्षस का धड़ है। स्वरभानु का सर राहु था, जिसे कि ज्योतिष शास्त्र में महापापी विध्वंस का कारक ग्रह माना गया है। अब क्योंकि केतु को अमृत पान के बाद देवताओं की शरण प्राप्त हुई, भगवान श्री हरि विष्णु का आशीर्वाद प्राप्त हुआ, इसलिए केतु को देवताओं की श्रेणी में रखा गया, एक सात्विक ग्रह की श्रेणी में रखा गया, किंतु स्वरभानु के शरीर का हिस्सा होने के कारण उसके समस्त पाप प्रभाव पूरी तरह से नष्ट नहीं हुए। यही कारण है कि केतु जब भी जन्म कुंडली के किसी ग्रह के साथ युति करता है, किसी भाव में बैठता है, किसी राशि में बैठता है, वहां पर कुछ ना कुछ परेशानी क्रिएट करता ही करता है। किंतु केतु जब भी कोई परेशानी देता है, बाधा देता है, अड़चन देता है, तो उस परेशानी से, उस बाधा से, उस अड़चन से देव उपासना के द्वारा मुक्ति पाई जा सकती है। किस ग्रह के साथ युति होने पर केतु के लिए किस देव की उपासना करने पर केतु की मुक्ति, बाधा और पीड़ा का अंत होता है, आज के इस वीडियो में हम उसी पर बहुत डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। जब भी जन्म कुंडली में केतु मंगल के साथ युति करता है, तब यहां पर भगवान कार्तिकेय और हनुमान जी की पूजा करने से केतु द्वारा उत्पन्न हुई परेशानियों से मुक्त हुआ जा सकता है। केतु जब भी कोई अड़चन पैदा करे और वो मंगल के साथ में बैठा हो, तो आप भगवान कार्तिकेय या हनुमान जी की पूजा कीजिएगा।
बंदरों को, पूंछ वाले जानवरों को, कीड़े मकोड़ों को आप भोजन कराइएगा, निश्चित तौर पर आपको केतु के द्वारा उत्पन्न हो रही बाधाओं से मुक्ति मिलेगी। जब भी जन्म कुंडली में शुक्र के साथ केतु संबंध बनाते हैं तो ऐसे में महालक्ष्मी पूजन से आपको निश्चित तौर पर केतु के दुष्प्रभाव से मुक्ति मिल जाती है। क्योंकि जब भी केतु शुक्र के साथ में युति बनाते हैं तो जातक को धन संबंधित समस्याओं का, पारिवारिक समस्याओं का और वैवाहिक समस्याओं का सामना करना पड़ता है। और शुक्र को क्योंकि माता लक्ष्मी का कारक माना गया है तो इसलिए जब भी ऐसा जातक महालक्ष्मी की पूजा करता है तो केतु के दुष्प्रभाव अपने आप में दूर होने लगते हैं। ऐसा जातक अगर स्त्रियों को भोजन कराए, कन्याओं को भोजन कराए, ऐसा जातक अगर किसी देवी की पूजा करे और किसी देवी के स्थान पर कुछ दान आदि करे तो उसको केतु से चल रही आ रही समस्याओं से मुक्ति मिलने की पूरी पूरी संभावना होती है। बुध के साथ में जब भी केतु युति बनाता है तो ऐसे में माँ सरस्वती और श्री गणेश जी का ध्यान पूजन ऐसे जातक के लिए वरदान की तरह सिद्ध होता है। ऐसा जातक जब भी श्री गणेश जी का नाम लेगा तब ही तब उसके विघ्नों का नाश होता जाएगा, क्योंकि केतु ही विघ्न का कारक है और बुध के साथ संबंध बनाने पर वो श्री गणेश जी और माता सरस्वती के स्वरूप को दर्शाता है। तो इसलिए ऐसे जातक श्री गणेश जी की पूजा करें, विद्या का दान करें, विद्यार्थियों को कुछ ऐसा सिखाने की, कुछ ऐसा समझाने की कोशिश करें जिससे कि उनके ज्ञान में वृद्धि हो। किसी इंस्टीट्यूट में अपना समय दे तो निश्चित तौर पर केतु के दुष्प्रभाव समाप्त होते हैं। जब भी जन्म कुंडली में चंद्र के साथ केतु का संबंध बनता है तो ऐसे में माता आदिशक्ति, माता पार्वती की पूजा से जातक को बहुत ज़्यादा लाभ होता है। जातक के मानसिक कष्टों से उसको मुक्ति मिलती है, जातक को अपने शारीरिक कष्टों से मुक्ति मिलती है। जब भी जन्म कुंडली में सूर्य और केतु आपस में संबंध बनाते हैं तो ऐसे में श्री सत्यनारायण भगवान, भगवान श्री हरि का ध्यान जातक के लिए एक अमृत रूपी वरदान सिद्ध होता है। ऐसे जातक को श्री सत्यनारायण कथा करने से, भगवान श्री हरि का ध्यान करने से निश्चित तौर पर बहुत ज़्यादा लाभ होते हुए देखा गया है। ऐसे जातक को किसी सरकारी स्थान पर श्रम करते हुए या फिर किसी सरकारी अधिकारी की हेल्प करने से भी बहुत ज़्यादा लाभ होता है। किसी मंदिर के स्थान पर झंडा लगाने से भी ऐसे जातक को केतु के दुष्प्रभाव से मुक्ति मिलती है। जब भी जन्म कुंडली में गुरु ग्रह केतु के प्रभाव में होता है तो ऐसे जातक को किसी ब्राह्मण को भोजन कराने से, ब्राह्मण को दान देने से निश्चित तौर पर लाभ होता है। विद्या दान देने से, किसी धर्म स्थान पर श्रम दान देने से, धन दान देने से ऐसे जातक को लाभ होता है। किसी बड़े कॉलेज में, किसी बड़े इंस्टीट्यूट में किसी प्रकार का दान देने से या वहाँ पर किसी प्रकार की हेल्प करने से भी जातक को बहुत ज़्यादा लाभ होता है। गुरु केतु जब जन्म कुंडली में संबंध बनाते हैं तो ऐसे जातक को ब्रह्मा जी की आराधना करनी चाहिए। पुष्कर ऐसे जातक को अवश्य जाना चाहिए। जब भी जन्म कुंडली में शनि के ऊपर केतु का प्रभाव हो तो ऐसे में महादेव का ध्यान, महादेव का पूजन जातक के लिए एक वरदान सिद्ध होता है। जब भी शनि के ऊपर केतु का प्रभाव हो और जातक महादेव की पूजा करता है तो ऐसे जातक को अपने प्रोफेशन में चली आ रही समस्याओं से मुक्ति मिलती है। क्योंकि जब भी शनि के ऊपर केतु का प्रभाव होता है तो ऐसे में जातक को प्रोफेशनल प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा होती है, मान सम्मान अपने प्रोफेशन में नहीं मिल पाता, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ता है। शनि के ऊपर अगर केतु का प्रभाव हो तो ऐसे में जातक को लोगों को गाइडेंस देना चाहिए, कुछ ऐसा काम करना चाहिए जिससे कि लोगों की प्रोफेशनल प्रॉब्लम्स दूर हो, लोगों की मेंटल प्रॉब्लम्स दूर हो, उनको हीलिंग प्राप्त हो सके। तो ऐसा करने से जातक को केतु के दुष्प्रभावों से मुक्ति मिलती है। केतु किस राशि में बैठकर किस प्रकार के प्रभाव देता है, किस भाव में बैठकर किस प्रकार के प्रभाव देता है, अपनी आने वाली वीडियो में हम इस पर डिस्कस करेंगे। तो होपफुली आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। तो जुड़ रहेगा Astro-Sutra के साथ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।